पिछले दो सालों से हम एक पेंडेमिक से गुजर रहे थे, किसी तरह हालात पे काबू पाया गया। एक बार फिर वैसे ही हालात हमारे सामने खड़े हैं, जैसा कि पिछले कुछ दिनों से हम मीडिया रिपोर्ट्स भी देख रहे हैं, जिसमें लगातार इस तरह की आशंकाएँ जता रही हैं कि एक नया वेरिएंट जिसका नाम ओमिक्रॉन है, जैसा कि हमने देखा ब्रिटेन में काफ़ी लोग इससे पीड़ित हैं, यूरोप की कई कंट्रीज़ भी इसके लपेट में आ गई हैं। शुरुआत इसकी साउथ अफ्रीका से हुई थी, हमारी क्रिकेट टीम भी वहाँ है। तो बहुत सी ऐसे सवाल हैं जो अक्सर दर्शक हमसे पूछा करते हैं कि सर आपके पास कोई अपडेट है, क्या होने वाला है, इलेक्शन होंगे कि नहीं होंगे, रैलीज़ हो रही हैं। और इसी बीच अभी दो दिन पहले उत्तर प्रदेश सरकार ने हाई कोर्ट के निर्देश पर नाइट कर्फ्यू भी लगा दिया। लोगों में काफ़ी दहशत का माहौल है और यही सवाल पूछते हैं, क्या वाकई ओमिक्रॉन फिर घातक रूप से आ रहा है और क्या फिर से हमें लॉकडाउन या डे कर्फ्यू का सामना करना पड़ेगा। इन्हीं सब सवालों के साथ हमने सोचा क्यों ना एक मेडिकल एक्सपर्ट से इस पे अपनी उनका मशवरा लिया जाए ताकि दर्शकों को भी समझने में आसानी हो और साथ ही साथ क्या आपको ऐसे प्रिकॉशन लेने हैं, बचाव के तरीके अपनाने हैं कि ताकि एक बार फिर वो भयावह स्थिति हमारे देश के सामने ना आए। तो मैं इस वक्त नारायण स्वरूप अस्पताल में हूँ। मेरे साथ यहाँ के संचालक डॉक्टर राजीव सिंह हैं और उनसे जानते हैं कि आखिर ये क्या है। डॉक्टर साहब, आपका स्वागत कर रहा हूँ मैं द इंक न्यूज़ पे और मैं दर्शकों की तरफ से आपके स्वागत कर रहा हूँ। मेरा जो पहला सवाल वो यही है, ये ओमिक्रॉन क्या है?
देखिए, ओमिक्रॉन जो इस समय बहुत तेज़ी से पूरी दुनिया में फैल रहा है और सबसे ज़्यादा इसकी चर्चा हो रही है, वो कोरोना का एक म्यूटेटेड वेरिएंट है। जैसे पिछले साल अपने कंट्री में डेल्टा वेरिएंट आया था, उसी तरह से चूँकि जो ग्रीक वर्ड हैं उनमें से ये ओमिक्रॉन ग्रीक वर्ड का पंद्रहवां शब्द है और अब तक बारह म्यूटेटेड वेरिएंट आ चुके हैं। तेरह चौदह को छोड़ करके, thirteen and fourteen Greek word के लेटर को छोड़ करके पंद्रहवां जो ग्रीक वर्ड लेटर है उसे ओमिक्रॉन बोला जाता है। उसके नाम पे इस नए म्यूटेटेड कोरोना वायरस का नाम रखा गया है, जिसको कि ओमिक्रॉन वेरिएंट कहा जा रहा है।
सर, ऐसा भी हमने मेडिकल बहुत से मीडिया रिपोर्ट्स में देखा कि शायद इससे जो ग्रसित होता है उसको कोई अर्ली जो है सिम्टम्स नज़र नहीं आते, क्या ये सच है?
देखिए, अगर यदि इस नए कोरोना म्यूटेटेड वेरिएंट के बारे में अगर बात किया जाए तो अभी बहुत ज़्यादा इसके डिटेल चूँकि जानकारियाँ नहीं है, लेकिन इसके साथ जो कुछ महत्वपूर्ण बातें आ रही हैं, जो जानकारियाँ आ रही हैं वो ये है कि यह वेरिएंट बहुत तेज़ी से स्प्रेड करता है, बहुत तेज़ फैलता है, यहाँ तक कि डेल्टा से 10 गुना ज़्यादा तेज़ फैल रहा है, जो पहली बात है। दूसरी बात ये आ रही है कि इसके लक्षण लगभग सेम हैं जैसे आ, कोरोना वायरस के थे। यहाँ तक यूँ कह लें कि जो कॉमन कोल्ड, जो अपने यहाँ अक्सर जो मौसमी बुखार होता है, जिस जो हर साल मौसम बदलने पे आता है, उससे मिलते जुलते लक्षण इसके ज़्यादा हैं। जुकाम होना, खांसी आना, छींक आना, बुखार होना, बदन दर्द होना, और कुछ उन लोगों के लिए ये वैसे ही घातक है जैसे कोरोना का डेल्टा वेरिएंट घातक था जो पहले से किसी बीमारी से ग्रसित हैं। जैसे अगर किसी को डायबिटीज़ है, हाइपरटेंशन है, या वो कैंसर का मरीज है, हार्ट का मरीज है, या उम्र ज़्यादा है, रोगों से लड़ने की क्षमता कम है, उनके लिए ये बहुत तेज़ निमोनिया पैदा कर रहा है। तो लक्षण तो लगभग सेम है, लेकिन अब जो सबसे महत्वपूर्ण दूसरा पार्ट है, पहला जैसे मैंने कहा कि बहुत तेज़ इसकी स्प्रेड की गति है, कि ये बहुत तेज़ी से छूने मात्र से फैल जा रहा है, टच में आने मात्र से फैल जा रहा है, थोड़ा सा भी सांस और खांसी के संपर्क में आ रहे हैं लोग तो फैल जा रहा है। दूसरा महत्वपूर्ण जो सबसे बड़ी समस्या है वो ये है कि इसके जांच का जो मेथड है वो है जीनोम सीक्वेंसिंग, जेनेटिक सीक्वेंसिंग कह लीजिए। उसे डेल्टा से डिफरेंस करना कठिन है। उसके लैब अभी बहुत ज़्यादा अपने यहाँ नहीं है। यहाँ तक कि अपने अभी आ, कई स्टेट में तो उसकी मशीनें लगाई जा रही हैं, तो अपने उत्तर प्रदेश में भी अभी ये के जी एम सी और एस जी पी जी आई में लगाया जा रहा है। तो सबसे बड़ी समस्या तो सोचिए ये है कि अगर यदि इस वायरस से संक्रमित लोग अपने ज़िलों में आते हैं तो उन्हें जांच करके ये फाइनल करना बहुत कठिन है कि ये ओमिक्रॉन वेरिएंट है या कोरोना का वही पिछले साल वाला डेल्टा वेरिएंट है। तो सबसे बड़ी समस्या तो सबके सामने, डॉक्टर्स के सामने और शासन के सामने ये है। तो इस वजह से चूँकि जब ये डिफरेंस ही नहीं हो पा रहा तो अभी यह कहना बहुत कठिन है कि इसके क्या आगे लक्षण और क्या आ, किस तरह के इसके कॉम्प्लिकेशन होंगे, यह कितना घातक होगा कितना नहीं होगा। लेकिन जो सबसे ज़्यादा आवश्यक जा, जानकारी है या सबको जागरूक होने की आवश्यकता वो यह है, चूँकि ये बहुत तेज़ फैल रहा है, इसके फैलने की गति दस गुना ज़्यादा है। आप देख रहे हैं कि जो मीडिया से रिपोर्ट आ रही है उसमें पर डे अकेले इंग्लैंड में ten thousand cases per day के हैं, इतना ज़्यादा तेज़ फैल रहा है। यहाँ तक कि अभी अपने महाराष्ट्र में देखिए तो six hundred to seven hundred cases per day आ रहे हैं। इसका डबलिंग टाइम डेल्टा की तुलना में दस गुना ज़्यादा है, तो उसे फैलने में चार से पाँच महीने लगे। ये तो लग रहा है कि महीने से दो महीने में पूरे देश में हर स्टेट हर ज़िले में फैल जाएगा। तो हमें जो सबसे ज़्यादा जागरूक होने की आवश्यकता है, हम ये ना इंतज़ार करें कि सरकार हमारे लिए हमारे लिए क्या करेगी, हमारे लिए लॉकडाउन लगवाएगी, वो क्या कर सकती है, वो लोगों को गाइडलाइन दे सकते हैं सरकार, वो लॉकडाउन ही लगा सकते हैं, वो आपको सलाह दे सकते हैं, अनाउंसमेंट कर सकते हैं। लेकिन यहाँ सबसे ज़्यादा आवश्यकता एक जागरूक नागरिक के रूप में यह है कि हम स्वयं जागरूक बने। दो साल हर कोई कोरोना से झेल चुका है। यह महामारी पिछले दो साल से न जाने कितने लोगों की ज़िंदगी को बदल चुका है। अगर हम आज भी जागरूक बन के समय रहते हम कोरोना से बचाव की गाइडलाइन नियमों का पालन करना अगर नहीं सीखेंगे तो मान के चलिए कि आने वाले अगले दो महीने ये महाविस्फोट के रूप में फैलने वाला है।
प्रिकॉशन इज़ बेस्ट ट्रीटमेंट, मेरे ख्याल से इस पूरा लब्बो लुआब यही निकालूंगा मैं। और दर्शकों से अनुरोध भी है कि डॉक्टर साहब प्रिकॉशन की बात कर रहे हैं। सर, दो चीज़ें आती हैं प्रिकॉशन के साथ साथ इम्यूनिटी कैसे बढ़ाया जाए, इस पे थोड़ा सा बता दीजिए, बाकी प्रिवेंशंस क्या क्या लेने हैं उस पर बता दीजिए दर्शकों को।
देखिए, जैसे मैंने कहा कि सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण बात है जागरूकता और स्वयं की जिम्मेदारी। अगर हम जिम्मेदार नहीं बनेंगे, हम ये जानते हुए भी कि ये बहुत तेज़ी से फैल रहा है, ये देखिए पूरा डाटा आ रहा है और बचाव के तरीके सबको पता है, इतना अब तक इसका रिपीटिशन हो चुका है कि सबको पता है कि बचाव कैसे करना है। हमें भीड़ भा, भीड़ भाड़ वाले एरिया में बिल्कुल नहीं जाना है, ना अपने बच्चों को जाने देना है, ना बुज़ुर्गों को जाने देना है, स्वयं जाने से बचना है। हमें अगर जा रहे हैं कहीं भी तो हमें मास्क लगाना है। हम जितना कम से कम हो सके किसी बाहरी जगह जाएं तो वहाँ कम से कम बैठें, कम से कम चीज़ें छुएं, क्योंकि आपको अच्छे से पता है कि दो ही मेथड है फैलने का, एक है सांस के द्वारा, दूसरा है टच के द्वारा, छूने से। तो अगर हम कहीं भी बाहर जाते हैं तो हम मिनिमम चीज़ों को छुएं, और अगर छूते हैं तो हम तुरंत हाथ को सैनिटाइज करें या साबुन से धो लें। बहुत कॉमन चीज़ें हैं, इस पर बहुत चर्चा हो चुकी है। हमें बदलना सिर्फ एक चीज़ है, अपनी आदत को, अपने व्यवहार को, अपनी दिनचर्या को। अगर हम ये बदलने में सफल होते हैं तो निश्चित रूप से हम इससे बच सकते हैं। सिर्फ लॉकडाउन सरकार की तरफ से लगाना इसका इलाज नहीं है, और सिर्फ हम ये सोचें कि सिर्फ सरकार इसको रोक लेगी, नहीं, हमें स्वयं जिम्मेदार बनना पड़ेगा, हमें स्वयं ये सीखना पड़ेगा। इसको हम आदत में अगर ले आते हैं, अपनी दिनचर्या में ले आते हैं, तो निश्चित रूप से हम पिछली बार की तरह इस बार भी सफल होंगे।
सर, इम्यूनिटी पे थोड़ा सा बता दीजिए।
देखिए, जहाँ तक इम्यूनिटी की बात की जाती है तो इम्यूनिटी बढ़ाने के जो तरीके हैं वो सबसे महत्वपूर्ण हमारी दिनचर्या, हमारी डाइट है, समय पे हमारा उठना, समय पे हमें प्राणायाम करना, वॉक करना, और डाइट में जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके हम अगर यदि हरे सब्जियाँ खा रहे हैं, फल ले रहे हैं, तो निश्चित रूप से उनसे हमारी इम्यूनिटी बढ़ती है। बाकी ऐसी कोई मेडिसिन, ऐसी बाकी बहुत चीज़ें भ्रांतियाँ मार्केट में, बाज़ार में, पेपर्स में, न्यूज़ में आते रहते हैं, उनसे आप ऐसा नहीं है कि आप उसको दस दिन खाएंगे, महीने भर खाएंगे तो आपकी इम्यूनिटी बढ़ जाएगी ना। इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए टाइम लगता है। तो तरीका क्या है? प्राणायाम बहुत महत्वपूर्ण है, टहलना बहुत महत्वपूर्ण है, दिनचर्या बहुत महत्वपूर्ण है और हरी सब्जियां और हरे फल खाना बहुत महत्वपूर्ण है। ये सबसे बेस्ट तरीके हैं इम्यूनिटी बढ़ाने की, रोगों से लड़ने की क्षमता बढ़ाने की। और पॉजिटिव विचारधारा, हम जितना निराश होंगे, जितना डिप्रेशन में होंगे, जितना हम बैठी हुई लाइफ जिएंगे, जितना हम एक्टिव नहीं रहेंगे, उतना ही हमारी इम्यूनिटी पुअर होती है। धन्यवाद।